Hello everyone, welcome to our channel. दोस्तों ये साधारण ब्याज का टाइप आठ है, ठीक है दोस्तों, सातवें तक हम लोग पढ़ चुके हैं। तो इसमें क्या देखेंगे, कितने समय में बीस प्रतिशत के साधारण ब्याज की दर से ब्याज मूलधन का तीन बटा पाँच गुना है, ब्याज मूलधन का तीन बटा पाँच गुना है। मैं ये चाहता हूँ आप इतने वाले भाग को एक नज़र से देखें, ठीक है, अलग अलग मत देखें, एक नज़र से देखें, एक ही यही है, ठीक है। तो ये मैं इसमें इसी में ही आपको ब्याज पता चल जाएगा, इसी में ही आपको मूलधन पता चल जाएगा, ठीक है ना दोस्तों। तो यहाँ पर ब्याज भी दे दिया गया है, मूलधन भी दे दिया गया है और क्या दर भी दे दी गई, कितने समय में, समय पूछा गया है, ठीक है दोस्तों। अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग साधारण ब्याज का सूत्र तो पता ही है, तो हम लोग समय निकालेंगे। तो समय ब्याज हम लोग ऊपर रखते हैं और गुणे सौ करते हैं, ठीक है। लेकिन उससे पहले हम लोग ये चीज़ यहाँ पर लिख देंगे समझने के लिए, ब्याज मूलधन का तीन बटे पाँच गुना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ब्याज पहले लिखा हुआ है तो पहली संख्या यानी ऊपर की संख्या, मूलधन बाद में लिखा हुआ है तो नीचे की संख्या, ठीक है। ठीक है दोस्तों, ब्याज क्या है, ब्याज ऊपर लिखा है तो ऊपर की संख्या, मूलधन नीचे लिखा है यानी कि बाद में लिखा है तो ये नीचे वाली संख्या, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर ब्याज हम लोग तीन रखेंगे, मूलधन पाँच रखेंगे, तो ब्याज हम लोग रखेंगे तीन गुणे सौ लिखेंगे ऊपर, क्योंकि ब्याज गुणे सौ हमेशा ऊपर आएगा। अगर कोई भी चीज़ मूलधन गुणे दर गुणे समय में ऐसे यहाँ पे पूछी जा रही है तब, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, बचा गया दर बची है तो दर कितनी है, बीस है, बीस लिख देंगे, गुणे लगाएंगे। अब बचा क्या दोस्तों, मूलधन बचा है तो मूलधन कितना है, पाँच है, तो हम लोग पाँच लिख देंगे, ठीक है दोस्तों। अब इसे हम लोग काट लेंगे, ठीक है। जीरो से जीरो चला गया, दो पंचे दस, ठीक है, पाँच से पाँच चला गया, बचा गया दोस्तों तीन, ठीक है दोस्तों। यही आपका जो समय आया है तीन वर्ष आया है और यही आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है दोस्तों। बहुत सरल है, सिंपल है, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं हो सकती है, ठीक है दोस्तों। मुझे नहीं लगता आपको कोई दिक्कत होगी। और इसे आप नोट डाउन जरूर करिए, जितने भी टाइप मैं आपको बता रहा हूँ, आप जब तक पढ़ेंगे नहीं, लिखेंगे नहीं तब तक, और बार बार प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक आपको मैथ लगाना नहीं आएगी, ठीक है दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर करिए। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।